नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप बजट जो सरंडर कैसे कर सकते हैं तो सबसे पहले बजट सरंडर करने के लिए हमें ट्रेजरी हरियाना सर्च कर रहे हैं आपका जो भी डिस्टिक है तो उसके ट्रेजरी सर्च करें उसके बाद जैसे मैं हरि अपने स्टेट की ट्रेजरी स्लेक्ट करें और उसके बीचे स्टेट का नाम लिए करके सर्च करेंगे गूगल पे तो आपकी स्टेट की जो ट्रेजरी है उसका लिंक ओपन हो जाएगा तो अभी यह प्रसेस हो रहा है जैसे ही ओपन होगा इस तरह का पेज आपके सामने आएगा यहाँ पे आपने ओनलाइन बजट इसके ओपर क्लिक करना है ठीक है ओनलाइन बजट के ओपर क्लिक करना है ओनलाइन बजट पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे एक नया टैब ओपन होगा वहाँ पर आपने अपना जो इस एलरी का id पासवड रहता है वही ID पासवड यहाँ भी रहता है थीक होminded दॉन्नों का सेम पास्वड आईडी होता है देखें यह यह यहाँ पासवड यहाँ पर लगाकर आपने login के उपर क्लिक करना है वहाँ पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पेज open होगा इस पेज पर आपने क्या करना है यह ओप्रेशन जहां पर ओप्रेशन लिखा हुआ है यहां पर ओपरेशन के सरेंडर और बजट टू बजट एलोकेशन ओफिसर इसके उपर क्लिक करना है जैसे ही आप उस पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का जो पेज है ओपन होगा अब आपने क्या करना है देखिए जिस स्कीम का आपने बजट स्रेंडर करना है स्कीम स्लेक्ट करेंगे सबसे पहले ये वाली स्कीम मैंने स्लेक्ट कर ली उसके पाद यहाँ पर सेक्शन नमबर देंगे यहाँ पर डेट उसके पाद देखिए इसमें सेलरी में ये बजट है और डिये में ये बजट है मुझे जो भी सरंडर करना होगा उसके यहां पे यह देखिए यह इतना बजट है जो अवैलबल है सरंडर करने के लिए तो अभी जैसे मैं इसमें यह सरंडर करना चाहता हूं तो इस पे अमाउट करूंगा मैं करने के बाद अब अब यह बता देगा कि कितनी अमाउंट बैलनस है तो यहां से आप देख सकते हैं तो यह उसी तरह से माइनस हो जाएगी ठीक है यह बैलनस रह जाएगा उसके बाद तो आपने क्या करना है यह बैलनस रह गया उसके बाद यहां पर यह कैप्चा फिल करना है फिल करने के बाद सेव के उपर क्लिक करते ही अमाउंट जो आपकी सरेंडर हो जाएगी अगर और किसी स्कीम में बजट होगा तो वो स्कीम यहां पर आजाएगी यहां से वो scheme सेलेक्ट करके आपने यहां अपडेट करते हैं जितना जिस scheme में से surrender करना है आप यहां पर क्लिक करेंगे balance amount यहां पर दिखा देगा तो इस तरह से आप budget save करते ही आपके जो budget से वो budget cut जाएगा surrender हो जाएगा और balance budget रह जाएगा तो इस तरह से आप budget surrender कर सकते हैं online कर दो